मैं सबसे पहले मराधावाड की महान धर्ती से हुजूर सहब को गुरु गोविन सीजी को प्रणाम करता हूँ मैं रेणु का माता और दत्त भगवान के चरणों में प्रणाम करता हूँ मैं वोटिंग करने वाले सभी लोगों को और विशेश कर हमारे फर्स्ट टाइम वोटर्स को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और उनका आभार भी व्यक्त करता हूँ मत्दान के बाद अलग-अलग लोगों ने बूत लेवल तक का जो अनालिसिस किया और जो जानकारिया मिल रही है उसे विश्वास पक्का हो रहा है कि पहले चरण में एंडिये के पक्ष में एक तरफा मद्दान हुआ है लेकिन मैं देश वास्यों से आगर करूँगा एंडिये की जीत आप पक्की कर रहे हैं बैसर जुका कर आपका आभायर व्यक्त करता हूँ लेकिन जो लोग मत्दान नहीं करे रहे पहले चरण में लोग तंत्र की ये सबसे बड़ी ताकत होता है आप किसी को भी वोट दे लेकिन वोट जरूर दे हमें वोट में कभी भी उदासिंता नहीं करनी चाहिए और ये बात सही है गर्मी बहुत है दिक्कते भी है, शादिया भी है कुछ हिलाके हैं जाक किसान भी काम में है फिर भी जब हम देश के जवान की दरब देखते हैं कोई भी मौसम हो, सीमा पर कितनी ठंड हो, बरब गिर्ती हो कितना ही गर्मी हो वो डटा रहता है क्यों? देश के लिए मैं मानता हूँ मतदाता हूँ के मन में भी ये भाव होना चाहिए कि मैं मतदान किसी पर उपकार नहीं करता हूँ मैं मतदान करके मेरे देश का भविष्य पक्का करता हूँ मेरे देश के भविष्य को सुनिस्चित करने लेगे मतदान करता हूँ और इसलिए एंडिये के भव्वे विजय की पहले चरण में साफ साफ आपका सहयोग के बावजूद भी लोग तंत्र के लिए मैं फिर अगर करूँगा कि भारी मतदान हो रा चाहिए और मैं राजनीतिक छेत्र के सभी दल के कार करता हूँ बले आपको लगता हूँ आज की भी अब चुनाव हारने वाले क्यों मेहनत करे मैं उनको भी कहता हूँ लोग तंत्र के लिए मेहनत कीजिए अरे आज नहीं तो कल नहीं तो परसो परसो नहीं तो नर्सो अरे कभी तो मोका आएगा ऐसे निराज हो के क्या बैठ गए हो